Manipur में राज्य की bjp सरकार ने हिंसा शुरू होने की तकरीबन 1-1.5 साल बाद आखिरकार शांति समझौते की पहल की थी और वो कामयाब भी दिखी। इस पर कुकी और मैतेई दोनों पक्षों की सहमति हासिल कर ली गई, लेकिन ये समझौता अब महज कागजी बनकर रह गया है। एक बार फिर दोनों समूह आमने सामने आ गए हैं और इस झड़प ने एक बार फिर Manipur की जनता को लाचार कर दिया है। तो क्यों सरकार की ये पहल हुई नाकामयाब? क्यों एक बार फिर Manipur में भड़की हिंसा? जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट। Manipur में एक दिन पहले ही कुकी और मैतेई समुदाय के बीच जीरीबाम में शांति समझौते का ऐलान राज्य की bjp सरकार ने किया था। दावा किया गया था कि अब राज्य में जल्दी शांति आएगी। हालांकि ये समझौता सिर्फ जीरीबाम के लिए था, लेकिन Manipur की जनता को भी इससे काफी उम्मीदें जग गई थी। लेकिन ये समझौता 24 घंटे भी नहीं टिक पाया। प्रदेश में एक बार फिर दोनों समुदायों के बीच हिंसा भड़क गई। जीरीबाम के एक मैतेई बस्ती में गोलियां चलाई गई तो लालपानी गांव में एक घर को ही फूंक दिया गया। घटना के बाद इलाके में सुरक्षा बलों को तैनात कर दिया गया है। इस घटना ने सरकार की कोशिशों पर पानी फेर दिया। ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि आखिर क्यों सरकार शांति बहाल करने में नाकामयाब रही। बता दें कि Manipur लंबे वक्त से जातीय हिंसा की चपेट में है। कुकी और मैतेई समुदाय की इस लड़ाई में प्रदेश की जनता बेहाल है। 1-1.5 साल की इस अवधि में अब तक 200 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है तो हजारों लोग बेघर हो चुके हैं। अपनी जान बचाने के लिए उन्हें राहत शिविरों में गुजारा करना पड़ रहा है। कितनी बार वहां की जनता ने PM modi से गुहार लगाई कि प्लीज एक बार Manipur आ जाइए, लेकिन PM modi अब तक एक बार भी Manipur नहीं पहुंचे। हालांकि कांग्रेस सांसद rahul gandhi इस बीच 3 बार Manipur का दौरा कर चुके हैं। पीएम से Manipur की जनता को जो निराशा हाथ लगी है उसका नतीजा लोकसभा चुनाव में भी दिखा। bjp Manipur की दोनों ही सीटें हार गई, लेकिन अब तक Manipur की जनता परेशान ही है और राज्य सरकार की इतने साल में पहली कोशिश भी अब असफल हो गई है। db live ki report.